भी खास मौका हो या घर में कोई मेहमान आ रहे हो तो ऐसे में कुछ अच्छा बनाने की सोच रहे हैं तो एक बार ये बहुत ही टेस्टी ये kaju paneer masala को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले हम एक कढ़ाई लेंगे। कढ़ाई में हमने तेल पहले ही डाल चुका है। उसके बाद हम काजू, बादाम, किशमिश को डाल देंगे। उसके बाद दोस्तों प्याज, मिर्ची, लौंग और बाकी जो मसाले हैं उसको हम पानी में उबाल लेंगे। उसके बाद दोस्तों हम पनीर को छोटे छोटे पीस में काट लेंगे, जैसे कि आप देख रहे हैं। उसके बाद हम एक कटोरा में पानी लेंगे, उस पानी में हम पनीर को डाल देंगे। तो दोस्तों आप भी इस तरीके से ज़रूर बनाएं और हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। उसके बाद दोस्तों हम उसमें धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, मिर्ची पाउडर और मसाला डालकर पानी उसमें ऐड कर देंगे। उसके बाद आप देख सकते हो दोस्तों हमारे मसाला का घोल तैयार हो चुका है। दोस्तों फिर हम तेल लेंगे, तेल में हम पनीर को फ्राई करेंगे। दोस्तों ये बात को ध्यान में रखिए कि आप चम्मच को धीरे धीरे चलाना है और पनीर को हमको ज़्यादा फ्राई नहीं करना है। मीडियम टू हाई फ्लेम पर बस इसे दो से तीन मिनट के लिए फ्राई करना होगा। तो आप देख सकते हैं दोस्तों हमने फ्राई कर चुका है और देखिए कितने अच्छे से है, टूटा भी नहीं है। इसी प्रकार से आपको भी फ्राई करना है। तो दोस्तों हमने जो प्याज को बॉईल किया था उसे हम छन्नी से छान के पानी को अलग कर देंगे, जैसे कि आप देख रहे हैं। दोस्तों उसके बाद हम उसे मिक्सी में डाल देंगे, फिर उसका अच्छी तरह से पेस्ट बनाकर हम उसे रेडी कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं दोस्तों हमारा पेस्ट बस बन के रेडी ही होने वाला है। तो देखिए दोस्तों हमारा पेस्ट कितना प्यारा लग रहा। उसके बाद दोस्तों हम ड्राई फ्रूट्स को भी मिक्सी में पीस लेंगे। पीसने के बाद हम कढ़ाई में थोड़ा तेल डालेंगे, तेल में जीरा डालेंगे, फिर उसमें हम एक तेज पत्ता डाल देंगे। फिर जो हमने प्याज का जो पेस्ट बनाया था उसे हम उसमें ऐड कर देंगे। उसके बाद हम चम्मच चला लेंगे, उसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो दोस्तों आप भी इस प्रकार से बनाकर ज़रूर देखिए। फिर हम टमाटर को दो पीस में काट लेंगे और गर्म पानी में थोड़ा बॉईल कर लेंगे। बॉईल करने के बाद उसे हम मिक्सी के जार में निकाल लेंगे, जैसे कि आप देख सकते हैं। तो सारे टमाटर को हम निकाल लेंगे। उसके बाद हम मिक्सी के जार में उसे पीस लेंगे। फिर जो हमने ड्राई फ्रूट्स को पीसे थे उसे हम उस मसाले में ऐड कर देंगे। उसके बाद हमने जो टमाटर को पीस के रखा है उसे भी हम उसमें ऐड कर देंगे। फिर हम उसे अच्छे से चम्मच चलाएंगे। चम्मच चला के सारे पेस्ट को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फिर हमने जो हल्दी, मिर्ची, धनिया पाउडर, मसाला का जो ऐड किया था उसे भी हम डालकर उसमें मिक्स कर लेंगे। तो दोस्तों आपको सारे मसाले को बहुत अच्छे से मिलाना है ताकि वो अच्छे से मिक्स हो जाए। तो आप देख सकते हैं दोस्तों हमारा मसाला बनके रेडी हो चुका है। दोस्तों फिर हम उसमें चाउमीन मसाला ऐड कर देंगे। ये मसाला को डालने से उसका स्वाद और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। फिर उसमें हम थोड़ा नमक ऐड कर देंगे। दोस्तों आप नमक स्वाद अनुसार डालिएगा और थोड़ा सा हल्दी ऐड कर देंगे। फिर उस सभी मसाले को अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि वो नमक अच्छे से मिक्स हो जाए।
दोस्तों, उसे मिक्स करने के बाद हम उसमें मलाई ऐड कर देंगे। दोस्तों, आप भी इसी प्रकार से उसमें मलाई ऐड कीजिएगा। उसके बाद उसे अच्छे से हम मिक्स कर देंगे। मलाई डालने से इसकी स्वाद जो है काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। फिर हम चम्मच चलाते ही रहेंगे, उसे एक से दो मिनट तक अच्छी तरह से पकाएँगे। तो आप देख सकते हैं दोस्तों, हमारा जो मसाला है वो बन के तैयार हो चुका है और ये दिखने में भी काफ़ी टेस्टी लग रहे हैं। तो दोस्तों, आप भी एक बार घर में बनाकर ट्राई ज़रूर कीजिए और हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। फिर दोस्तों, हम इसमें ज़रूरत के हिसाब से हम गर्म पानी डालेंगे। ध्यान रखिएगा कि हमें इसमें ठंडा पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है। पानी को हमेशा गर्म करके ही डालना है ताकि जो सब्ज़ी का टेस्ट है ना वो मस्त मेंटेन रहे। तो आपको जितना ग्रेवी चाहिए उसके हिसाब से आप पानी डाल सकते हैं। सभी चीज़ों को अच्छे से मिला लेने के बाद हम इसमें सारे पनीर को धीरे धीरे करके डाल देंगे। एक बार सभी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे। तो अब आप देख सकते हैं दोस्तों कि ये काजू मसाला पूरी तरह से बनकर तैयार हो चुका है। तो दोस्तों, आप भी इसे एक बार ज़रूर बनाएँ।